Hello students, I am Naveen. स्वागत है आपका मेरे YouTube channel basic maths on tips में। और इस वीडियो में मैं करने वाला हूँ class tenth chapter quadratic equation का एक सम जो कि सीबीएसई ने 2017 में पूछा था। तो चलिए शुरू करते हैं। तो देखिए सम में दिया है find the value of p for which one root of quadratic equation p x square minus fourteen x plus eighteen equal to zero is six times the other. तो हमें यहाँ पर पी की वैल्यू निकालनी है और हमें यहाँ पे एक quadratic equation दी हुई है और हमें ये बताया कि उसका एक रूट जो है वो सिक्स टाइम्स है दूसरे का। तो सबसे पहले हम यहाँ लिख लेते हैं कि हमें जो quadratic equation दी हुई है कि हमें यहाँ पर दिया हुआ है p x square minus fourteen x plus eighteen. अब एक रूट को हम x मान लेते हैं, let one root be x. मैंने पहले रूट को x मान लिया तो अदर रूट जो है वो सिक्स टाइम है, तो मैं इसलिए लिख सकता हूँ then other root six time है तो ये हो जाएगा सिक्स एक्स। हम यहाँ पर अब सम ऑफ रूट निकालेंगे, तो मैं यहाँ लिख लेता हूँ कि सम ऑफ रूट्स, ये आपको मालूम है कि माइनस बी अपॉन ए होता है, ठीक है, यानी कि दोनों रूट का सम अगर हम देखें तो एक रूट हमारे पास x है, दूसरा रूट जो है वो सिक्स एक्स है। अब माइनस का साइन, अब b की वैल्यू लिखनी है तो यहाँ पर देखिए b जो है वो माइनस फोर्टीन है यहाँ पर, ठीक है, तो यहाँ माइनस फोर्टीन लिखेंगे ब्रैकेट में। और अगर a देखें तो एक्स स्क्वायर का कोफिशिएंट ये हमारा a होगा जो कि p है, तो हम यहाँ पर लिखेंगे p। अब यहाँ पर इसको सॉल्व कर लेते हैं आगे। तो देखिए हम इसको इस तरह से लिख सकते हैं, ये हो गया हमारा seven x is equal to, ये माइनस माइनस हो गया प्लस, तो यहाँ पर फोर्टीन अपॉन में p। तो अगर मैं यहाँ पर इसकी रूट की वैल्यू निकालूँ p की टर्म में, तो मैं इसको इस तरह से लिख सकता हूँ, क्रॉस मल्टीप्लिकेशन कर सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर हो जाएगा सेवन एक्स पी और फोर्टीन वन जा फोर्टीन, तो x को मैं यही रहने देता हूँ, ठीक है। तो x निकालने के लिए यानी कि ये रूट की वैल्यू निकालने के लिए p की टर्म में, तो फोर्टीन अपॉन में यहाँ आ जाएगा सेवन पी। अब यहाँ पर सेवन वन जा सेवन और सेवन टू जा फोर्टीन, तो इस तरह से ये आ जाता है टू अपॉन में पी। तो ये हमारे एक रूट की वैल्यू आई है पी की टर्म में। अब आगे देखिए, जैसा कि हमें मालूम है कि अब हम निकालेंगे यहाँ पर product of roots. Product of roots आपको मालूम है कि ये होता है सी अपॉन ए। अब रूट का प्रोडक्ट, अब एक रूट हमारा x था, दूसरा सिक्स एक्स था। अब c को अगर हम देखें तो इक्वेशन के अकॉर्डिंग यहाँ पर अगर देखें तो c हमारा है यहाँ पर एटीन, तो यहाँ पर हम एटीन पुट करेंगे, यहाँ रहेगा एटीन अपॉन में a अगर हम देखें तो वो हमारा था p, तो यहाँ हो जाता है six x square equal to eighteen upon में p। अब देखिए यहाँ पर एक्स स्क्वायर है तो x की वैल्यू तो हमें यहाँ पर मालूम चली अभी, जो कि p की टर्म में टू अपॉन पी, तो मैं यहाँ इसको पुट कर लेता हूँ, तो सिक्स मल्टीप्लाई यहाँ पर टू अपॉन में p यहाँ पर इसका whole square equal to eighteen upon में p। यहाँ पर हम इसको साइड में सॉल्व कर लें, ये नीचे थोड़ी सी जगह अभी यहाँ सॉल्व करते हैं। देखिए यहाँ पर हम लिखेंगे सिक्स इंटू में फोर अपॉन में p square equal to eighteen upon में p। अब देखिए बाकी का क्वेश्चन यहाँ साइड में मैं सॉल्व कर देता हूँ। तो यहाँ पर है six multiply four upon p square और यहाँ पर है एटीन अपॉन p। तो मैं यहाँ दोनों तरफ जो है वो p से मल्टीप्लाई करा देता हूँ। तो यहाँ पर हो जाएगा twenty four p square multiply p equal to eighteen upon p multiply p। तो यहाँ पर p से p ये कैंसिल हो जाता है, तो एक p से ये p कैंसिल होगा, तो यहाँ होगा ट्वेंटी फोर अपॉन में p equal to eighteen. Eighteen के कुछ नीचे नहीं है तो वन मानेंगे, क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे तो यहाँ पर आ जाएगा एटीन पी इक्वल टू यहाँ पर ट्वेंटी फोर बन जा ट्वेंटी फोर। क्रॉस मल्टीप्लाई करने पर तो p की वैल्यू निकालने के लिए हम ट्वेंटी फोर अपॉन में एटीन करेंगे। तो यहाँ पर काट लेते हैं एक ही टेबल से, तो टू वन जा टू, टू टू जा फोर और यहाँ पर टू नाइन जा। अब यहाँ पर थ्री से जाएगा थ्री फोर जा और यहाँ थ्री थ्री जा। तो इस तरह से फोर अपॉन थ्री जो है वो p की वैल्यू आई है। p की वैल्यू हमें क्वेश्चन में पूछी थी। तो मैं आशा करता हूँ कि आपको सम समझ में आया होगा। इसी तरह के बहुत से सम्स क्लास टेंथ के लिए पहले से अपलोड हैं, आप उन्हें देख सकते हैं। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में और नए सम के साथ, तब तक के लिए गुड बाय।